हेलो PicoWorkers, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे five ROI R O I sign up plus get reward bonus one forty। यहाँ पर इतने बल्स हमें जो है देखने को मिलेंगे एज अ रिवार्ड। तो इस जॉब को हमने किस तरह कंप्लीट करना है आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा। लेवल वन की जो वेरिफिकेशन है और लेवल टू की जो वेरिफिकेशन है वो भी आपके साथ डिस्कस करूंगा कि किस तरह आपने कंप्लीट करनी है। और इसके अंदर हमें एक प्रॉब्लम देखने को मिलती है, जब हम Signup करते हैं तो एरर आ जाता है। उस एरर को हमने किस तरह रिकवर करना है, यानी कि उस एरर को किस तरह हमने ठीक करना है, आज की इस वीडियो में आपको डिटेल के साथ बताऊंगा। तो यहाँ पर आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं या आप हमारी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं या फिर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि इसी तरह की जो भी PicoWorker से रिलेटेड न्यू जो जॉब आती हैं उससे रिलेटेड मैं वीडियोज़ अपलोड करता हूं। अगर आप चाहते हैं जो PicoWorker से रिलेटेड न्यू जॉब सबसे पहले आपको करनी आए तो हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि कोई भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। तो अब हम जो है वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन के अंदर स्टेप नंबर वन के अंदर इन्होंने क्या कहा है, new users only register for five free ad. तो इसके स्टेप नंबर वन के अंदर हमें एक लिंक देखने को मिल रहा है, इसको हमने ओपन करना है। ओपन करने के बाद हमने अपनी डिटेल्स देनी है। डिटेल्स देने के बाद वहाँ पर हमने अपना जो इन्वाइटर कोड है ये वाला चेक करना है कि यही इन्वाइटर कोड है या कोई और। अगर तो चेंज है तो हमने ये वाला कॉपी करके पेस्ट कर देना, अगर यही है तो ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं make sure that your inviter code is, ठीक है। Bonus you will get free, जो हमें सबल्स देखने को मिलेंगे वन फोर्टी वो टोकन आफ्टर थ्री डेज, तीन दिनों के बाद हमें देखने को मिलेंगे। ओके, ये बात आपको क्लियर होगी। और नंबर टू पर वेरीफाई your email address, और उसके बाद जैसे ही हमने Signup करना है, Signup करने के बाद हमने अपना जो है अकाउंट को वेरीफाई करना है। वो किस तरह करना है ये आपको बाद में बताऊंगा, पहले आपको जो है अकाउंट क्रिएट करना बता देता हूँ। तो यहाँ पर जो नंबर वन के अंदर हमें जो स्टेप नंबर वन के अंदर जो हमें लिंक दिया गया है हम उसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद जो इसका इंटरफेस आएगा वो आप अपनी मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, इस तरह का आएगा। तो यहाँ पर आपने Signup नाउ के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। Signup नाउ के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद अब आपके पास आपने अपनी डिटेल्स देनी है, जिसके अंदर email, password, confirm password, code और इनविटेशन कोड, ये सारी डिटेल्स आपने यहाँ पर देनी है। तो सिंपली यहाँ पर मैं अपना ईमेल लिख देता हूँ। ईमेल लिखने के बाद पासवर्ड, कन्फर्म पासवर्ड करता हूँ और उसके बाद अब आपने सेंड के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। सेंड के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद अब आपने अपने जीमेल के अंदर जाना है, जो यहाँ पर आपने जीमेल लगाया है उस जीमेल के अंदर हमें एक वेरिफिकेशन कोड आएगा। उस वेरिफिकेशन कोड को हमने कॉपी करके यहाँ कोड वाली जगह के ऊपर हमने पेस्ट करना है। तो जब तक कोड नहीं आता हमने वेट करना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कोड आ चुका है। उस जीमेल को ओपन करेंगे तो यहाँ से हमने जो है कोड को कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद यहाँ पर पेस्ट कर देना है।
और उसके बाद पेस्ट करने के बाद यहाँ पर अब हमने एक काम करना है, जो इनविटेशन कोड है वो देख लेना है दोबारा से कि जो इनविटेशन कोड है वो वही है या चेंज है। अगर तो चेंज है तो यहाँ से कॉपी करके वहाँ पर हमने पेस्ट कर देना है। मेक श्योर आपने कर लेना है ये एहतियात से, ताकि जो इनविटेशन कोड है वो चेंज ना हो। यहाँ पर कॉपी करके वहाँ पर आप पेस्ट कर सकते हैं। तो अब उसके बाद नेक्स्ट जो स्टेप आता है Signup करने का वो ये है कि अब आपने I agree के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और Signup के ऊपर आपने क्लिक कर देना है। यहाँ Signup के ऊपर आप जब क्लिक करेंगे तो आपकी जो Signup नहीं होगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं मैंने Signup के ऑप्शन के ऊपर आप क्लिक करा है तो मुझे एरर दे रहा है। आपने एक या दो दफ़ा Signup के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और फिर आपने क्या करना है, वेट, दो से तीन मिनट का आपने वेट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दोबारा जो है Signup के ऑप्शन के ऊपर क्लिक किया है, इन्होंने कहा है जो आपका कोड है वो गलत है, तो आपने टेंशन नहीं लेनी, आपने Signup के ऑप्शन के ऊपर दोबारा क्लिक करना है और दो मिनट सिर्फ दो से तीन मिनट वेट करना है। वेट करने के बाद आपको ऑटोमेटिकली ही आपके जीमेल के ऊपर एक मेल रिसीव होगी जिसके अंदर इन्होंने कहा होगा कि आपका जो है आईडी है वो सक्सेसफुली रजिस्टर हो चुकी है। तो यहाँ पर हम जो है वेट करते हैं। वेट करने के साथ साथ हम जो है स्टेप नंबर थ्री के अंदर जो इन्होंने बातें कही हैं वो आपको समझा देता हूँ। उतनी देर में हमें जो है मेल भी आ जाएगा। तो यहाँ हम जॉब के डिस्क्रिप्शन में जाते हैं और देखते हैं कि स्टेप नंबर थ्री के अंदर इन्होंने क्या कहा है। तो जॉब का स्टेप नंबर थ्री जो है वो आपके सामने है, सिलेक्ट प्रोफाइल ऑप्शन। हमने प्रोफाइल ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, वो कहाँ पर है, ऑन टॉप लेफ्ट ऐप, यानी कि लेफ्ट साइड की तरफ ये ऑप्शन हमें देखने को मिलेगा प्रोफाइल का। And complete K Y C level one, हमने के वाई सी लेवल वन की कंप्लीट करनी है, सिर्फ यहाँ पर कहा गया है, लेकिन आपको लास्ट में लेवल टू की भी बताऊंगा किस तरह आपने करनी है। Identity verification very easy, it takes about one to three minutes. यहाँ पर इन्होंने कहा कि जो लेवल वन की वेरिफिकेशन है वो बहुत ही ईजी है, आप एक से तीन मिनट के अंदर कंप्लीट कर सकते हैं। Note, please follow step by step and do not submit me any wrong proof, otherwise I want you pay. तो यहाँ पर इन्होंने कहा कि आपने गलत जो है प्रूफ सबमिट नहीं करना, इस नहीं तो मैं आपको जो है पैसे पे नहीं करूँगा। तो अब अभी तक जो है मेल रिसीव नहीं हुआ। अब मैं जो प्रूफ देख लेता हूँ इतनी देर में कि प्रूफ के अंदर इन्होंने क्या क्या चीज़ें मांगी है। तो यहाँ पर जो नंबर वन के ऊपर हमने चीज़ देनी है वो यू आई डी नंबर देना है। ये कहाँ पर होता है ये भी आपको बताऊँगा। और नंबर टू पर ईमेल रजिस्टर्ड, जिस जीमेल के ऊपर आपने अपनी आईडी बनाई है वो वाला मेल देना है। नंबर तीन पर यहाँ पर आप देखें स्क्रीनशॉट ऑफ के वाई सी वेरिफिकेशन, तो के वाई सी वेरिफिकेशन का आपने स्क्रीनशॉट देना है। ये तीन चीज़ें कहाँ से आपने देनी है ये आपको बताऊंगा। तो अब प्रूफ आपको पता लग गया कौन कौन से देने। अब मैं जीमेल के अंदर जाता हूँ, आप देख रहे हैं कि मैंने कुछ नहीं किया, जीमेल को रिफ़्रेश करता हूँ, खुद ऑटोमेटिकली जो है मेरे कुछ देर बाद दो से तीन मिनट के अंदर अंदर मेरे पास ये मैसेज आ चुका है मेल के अंदर।
Registration is successfully 5ROI। तो अब आपका अकाउंट जो है वो बन चुका है। तो अब आपने नेक्स्ट स्टेप क्या करना है, अब आपने अब आपने एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है। तो अब हम वापस जाएंगे जहां पर हमने Signup किया था उस पेज के ऊपर। उस पेज के ऊपर यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है download app, sorry download app के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। जैसे ही वहाँ पर हम क्लिक करेंगे तो ये सीधा हमें इस पेज के ऊपर ले जाएगा। यहाँ पर आपने गूगल प्ले के ऊपर क्लिक करना है और आपको गूगल प्ले के ऊपर ले जाएगा। तो यहाँ पर आपने एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि मैंने भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके ओपन कर लिया है। तो यहाँ से आपने ओपन करना है। जैसे ही यहाँ से आपने एप्लीकेशन को ओपन किया, ओपन करने के बाद एग्री का ऑप्शन आपने यहाँ पर क्लिक करना है। एग्री के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद मी के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आपने लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपने अपनी आईडी को लॉगिन कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपना मेल और पासवर्ड लगा दी है। पासवर्ड लगाने के बाद लॉगिन के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करूँगा तो मेरी जो आईडी है वो ओपन हो चुकी है। अब हमने काम क्या करना है, अब हमने लेवल वन की वेरिफिकेशन करनी है। वो कैसे करनी है वो आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर लेवल वन की वेरिफिकेशन बताने से पहले अगर आप अपने डॉलर्स को करंट रेट के ऊपर सेल करना चाहते हैं तो आपको मेरा WhatsApp number डिस्क्रिप्शन मिल रहा है, वहाँ से आप मुझसे रब्ता करें और अपने डॉलर्स को करंट रेट के ऊपर सेल कर सकते हैं। तो अब मैं आपको लेवल वन की वेरिफिकेशन बता देता हूँ कि किस तरह आपने लेवल वन की वेरिफिकेशन करनी है। आपने फिर से लेफ्ट साइड के ऊपर मी के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद आपको ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। लेवल वन बेसिक ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है, जहाँ पर प्रोसीड टू वेरिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पर आपसे अपने शनाख्ती कार्ड की कुछ चीज़ें मांगेगा, तो वो सिंपली आपने पुट करनी है, सही सही पुट करनी है। जैसे ही आप वो पुट कर देंगे तो आपकी जो वेरिफिकेशन वो कंप्लीट हो जाएगी। लेवल वन बेसिक, तो नंबर वन पर आपने अपनी कंट्री को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ से आप अपनी कंट्री को सर्च करके भी सिलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद आपने लास्ट नेम देना है, फर्स्ट नेम नहीं है, फर्स्ट नेम बाद में, लास्ट नेम पहले। तो यहाँ पर आपने पहले जो है लास्ट नेम देना है, फिर आपने जो है फर्स्ट नेम देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर मैंने शहबाज लिख लिया और नीचे अब मैं अपने फर्स्ट नेम लिखूँगा मोहम्मद, और उसके बाद नीचे आईडी टाइप आपने सेलेक्ट करनी है। जो चीज़ आपके पास है, आईडी कार्ड है, ड्राइवर लाइसेंस है या पासपोर्ट है, वो आपने सेलेक्ट करना है। और उसके बाद उस, आपने यहाँ पर अपना आईडी नंबर दे देना है। और उसके बाद आईडी नंबर देने के बाद आपने सबमिट के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है। सबमिट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद जो है आपकी वेरिफिकेशन वो कंप्लीट हो चुकी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं वेरीफाइड लिखा आ चुका है। जो जॉब मैं कर रहा हूँ इसके अंदर लेवल वन की वेरिफिकेशन इन्होंने मांगी थी, तो हम सिंपली इसका स्क्रीनशॉट दे देंगे। अब बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा jobs के अंदर लेवल टू एडवांस की भी वेरिफिकेशन इन्होंने मांगी होती है। तो यहाँ पर इन्होंने आपने स्टेप नंबर टू के अंदर जहाँ पर लिखा हुआ है प्रोसीड टू वेरिफिकेशन, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का आपके पास इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपने information verified please begin verification के ऊपर आपने क्लिक करना है। तो जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर ऊपर a photo of the front of your valid ID, ID card की फ्रंट की कॉपी यहाँ पर आपने ऐड करनी। प्लस के निशान के ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपके अगर फ़ोन के अंदर है वहाँ से आपने सेलेक्ट कर लेनी, या अगर आप पिक खींचने जाते हैं तो पिक से भी आप ले सकते हैं। और उसके बाद नंबर टू पर जो आप देख सकते हैं picture of your holding front page of your valid ID. अब यहाँ पर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर आप तस्वीर भी देख रहे हैं, आपने अपने आईडी कार्ड को हाथ में पकड़ना है, आपकी भी तस्वीर आनी चाहिए। यहाँ पर आप, आप तस्वीर में देख रहे हैं, तस्वीर भी आपकी आईडी कार्ड की भी तस्वीर आनी चाहिए और जो है आपकी अपनी तस्वीर भी आनी चाहिए। बिल्कुल एज इट इज़ ही आपने जो है ये तस्वीर लेकर देनी है। तस्वीर आप पहले भी खींच सकते हैं और बाद में भी खींच सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं picture of you holding front page, front page की ही आपने लेनी है, बैक यानी कि जो बैक पेज की, बैक आईडी कार्ड की आपने तस्वीर नहीं लेनी। सेकंड में भी आपने फ्रंट पेज की जो है आईडी देनी है और इस तरह आपने अपनी तस्वीर खींचनी है और यहाँ पर आपने अपनी ऐड करनी है। और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन के ऊपर आपने क्लिक करना है तो आपको जो स्टेप कहेंगे वो आपने फॉलो करने हैं। तो इस तरह आपने वेरीफाई जो है कर लेना है। तो यहाँ पर प्लस के निशान को हम क्लिक करेंगे, आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलते हैं, टेक फोटो, एल्बम और कैंसर। एल्बम यानी कि आपके अगर फ़ोन के अंदर है तो वहाँ से आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। टेक फ़ोटो अगर आप डायरेक्ट जो है पिक खींच कर देना चाहते हो तो दे सकते हैं। इस तरह आपने लेवल टू की वेरिफिकेशन कर लेनी है। तो यहाँ पर मुझे इन्होंने लेवल वन की वेरिफिकेशन का है तो मैं इस हिस्से का स्क्रीनशॉट दे दूंगा जहाँ पर आगे लिखा वेरीफाइड, इसका स्क्रीनशॉट लूँगा और यू आई डी नंबर यहाँ पर आप देख रहे हैं और साथ में आपको कॉपी का निशान भी देखने को मिल रहा है। इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो है यू आई डी नंबर कॉपी हो जाएगा और उसके बाद आपने अपना ईमेल देना है। तो तीनों चीज़ें हो चुकी हैं। प्रूफ में जाकर यू आई डी नंबर, ईमेल और स्क्रीनशॉट मैं पुट कर दूंगा और जॉब को सबमिट कर दूंगा। तो वीडियो कैसे लगी है नीचे कमेंट सेक्शन में आपने बताना है। बाकी चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दें क्योंकि बहुत मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाता हूँ। दस से बीस पच्चीस मिनट की वीडियो बन जाती है, सारा दिन लग जाता है। तो आपने चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करना है। तो मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।